दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र विषय से आयोजित आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखकर हम प्रस्तुत कर रहे हैं महत्वपूर्ण श्रृंखला, जिसमें हम परीक्षाओं की दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्रश्नों को वन लाइनर फॉर्म में प्रस्तुत करेंगे। ये आपके तैयारी के साथ साथ रिवीजन के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, यह श्रृंखला विशेष रूप से tgtpgt नागरिक शास्त्र, government inter college, government degree college प्रवक्ता, LT Grade, उच्चतर शिक्षा आयोग तथा netjrf राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही लाभकारी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आज की वीडियो का पहला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, पॉलिटिक्स, जिसको कि राजनीति कहा जाता है। दोस्तों, पॉलिटिक्स शब्द की उत्पत्ति पोलिस शब्द से हुई है, जिसका अर्थ नगर राज्य होता है। पोलिस शब्द किस भाषा से लिया गया है आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों, पोलिस शब्द यूनानी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ नगर राज्य होता है, यानी सिटी स्टेट, और पोलिस शब्द से ही पॉलिटिक्स और political science शब्दों की उत्पत्ति हुई है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजनीति विज्ञान के अंतर्गत राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य तथा राजनीतिक संगठन और राजनीतिक सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है। राजनीति विज्ञान की यह परिभाषा किसने दी है? तो सही उत्तर है दोस्तों, यह परिभाषा गैटेल की है, जो कहते हैं कि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य तथा राजनीतिक संगठन और राजनीतिक सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजनीति का विज्ञान होना तो दूर रहा, वह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। यह राजनीति विज्ञान के बारे में कला और विज्ञान होने के संबंध में ये आकलन किसका है? तो सही उत्तर है दोस्तों बकल। एक विचारक हैं बकल, जो कहते हैं कि राजनीति का विज्ञान होना तो दूर, वह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, आप जानते हैं कि राजनीति विज्ञान का प्रारंभ और अंत राज्य के साथ होता है, ये परिभाषा प्रसिद्ध विचारक गार्नर की है। लेकिन प्रश्न ये है कि गार्नर ने अपनी किस पुस्तक में यह प्रसिद्ध परिभाषा दी है कि राजनीति विज्ञान का प्रारंभ और अंत राज्य के साथ होता है? तो उत्तर है दोस्तों, political science and government. देखिए, political science and government ये गार्नर की कृति है, जिसमें उन्होंने अपनी यह सर्वाधिक प्रसिद्ध परिभाषा राजनीति विज्ञान की प्रस्तुत की है कि राजनीति विज्ञान का प्रारंभ और अंत राज्य के साथ होता है।
अगला प्रश्न विचारधाराओं से संबंधित है। दोस्तों, कौन सी दो विचारधाराएं राज्य को अनावश्यक बुराई मानती हैं और इसके उन्मूलन पर बल देती हैं? आपको बताना है कि वो कौन सी दो विचारधाराएं हैं जो राज्य को अनावश्यक बुराई मानती हैं और इसके उन्मूलन पर बल देती हैं। तो सही उत्तर है अराजकतावादी विचारधारा और श्रमिक संघवादी विचारधारा। दोस्तों, अराजकतावादी राज्य के उन्मूलन पर बल देते हैं और उसी प्रकार श्रमिक संघवादी भी, क्योंकि ये राज्य को अनावश्यक बुराई मानते हैं जिसकी कि कोई आवश्यकता नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जिस प्रकार यूनानी विचारकों ने राज्य के लिए नगर राज्य यानी सिटी स्टेट या पोलिस शब्द का प्रयोग करते हुए इसको पोलिस कहा है, उसी प्रकार रोमन विचारकों ने राज्य के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? तो उत्तर है दोस्तों सिविटास। देखिए, ग्रीक विचारक या यूनानी विचारक जो हैं वो राज्य के लिए नगर राज्य का प्रयोग करते हैं, जिसको इंग्लिश में सिटी स्टेट कहते हैं, और सिटी स्टेट का जो यूनानी रूप है उसको पोलिस कहा जाता है। लेकिन उसी प्रकार रोमन विचारकों ने राज्य के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? तो उत्तर है दोस्तों सिविटास। याद रखिएगा, जिस प्रकार ग्रीक विचारकों ने राज्य के लिए पोलिस शब्द का प्रयोग किया है, उसी प्रकार रोमन विचारक राज्य के लिए सिविटास शब्द का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, आधुनिक संदर्भ में राज्य यानी स्टेट शब्द का प्रयोग सबसे पहले मैकियावेली ने अपनी किस पुस्तक में किया था? तो उत्तर है द प्रिंस। दोस्तों, द प्रिंस जिसका प्रकाशन 1513 में हुआ, आधुनिक संदर्भों में राज्य शब्द का प्रयोग इस पुस्तक में मिलता है। तो सही उत्तर जान लीजिए, आधुनिक संदर्भ में राज्य जिसको कि स्टेट कहा जाता है, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले मैकियावेली ने अपनी पुस्तक द प्रिंस में किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक परिभाषा है, राज्य एक ऐसी व्यापारिक संस्था है जो व्यक्तियों को परस्पर सुरक्षा का आश्वासन देती है। राज्य की ये परिभाषा किसने दी है? तो उत्तर है स्पेंसर। दोस्तों, स्पेंसर ने राज्य की परिभाषा देते हुए कहा है कि राज्य एक ऐसी व्यापारिक संस्था है जो व्यक्तियों को परस्पर सुरक्षा का आश्वासन देती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्लेटो ने आदर्श राज्य की जनसंख्या आप जानते हैं कितनी बताई थी? प्लेटो ने आदर्श राज्य की जनसंख्या 5040 बताई थी कि एक आदर्श राज्य की जनसंख्या 5040 होनी चाहिए। उसी प्रकार आपको बताना है कि रूसो के अनुसार आदर्श राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए। तो उत्तर है दोस्तों 10,000। जिस प्रकार प्लेटो ने आदर्श राज्य की जनसंख्या 5040 बताई है, उसी प्रकार रूसो आदर्श राज्य या आइडियल स्टेट की जनसंख्या 10,000 रखना चाहता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, वह प्रथम विचारक कौन है जिसने राज्य के लिए निश्चित भूभाग का होना आवश्यक माना था? आप जानते हैं कि राज्य के चार महत्वपूर्ण तत्व हैं, जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। इसमें संप्रभुता सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व है। इसके अलावा जनसंख्या, निश्चित भूभाग और जनसंख्या, भूभाग, सरकार, यानी उस शासन को या उस भूभाग को लोगों को शासित करने के लिए एक सरकार होनी चाहिए। तो दोस्तों, वह प्रथम विचारक कौन है जिसने राज्य के लिए निश्चित भूभाग का होना आवश्यक माना था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं स्टार कर दे रहा हूँ। वो विचारक हैं फ्लेवर, जिन्होंने अठारह सौ सत्रह में सबसे पहले ये कहा था कि राज्य के लिए निश्चित भूभाग का होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि शासन नहीं होगा तो अराजकता होगी और राज्य का अंत हो जाएगा, ये कथन किसका है? यदि सरकार नहीं होगी या शासन नहीं होगा तो अराजकता होगी और राज्य का अंत हो जाएगा, यह कथन प्रसिद्ध विचारक ब्लंटसली का है। तो याद रखिएगा, ब्लंटसली का कथन है कि यदि शासन नहीं होगा तो अराजकता होगी और राज्य का अंत हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रभुसत्ता जो है, प्रभुसत्ता या जिसको संप्रभुता कहा जाता है, ये अंग्रेजी के सावर्निटी शब्द से बना है। यानी प्रभुसत्ता या संप्रभुता शब्द अंग्रेजी के सावर्निटी यानी प्रभुसत्ता की इंग्लिश सावर्निटी होती है और इसकी उत्पत्ति जो है ये सुपर और एनस शब्दों से मिलकर हुई है, जिसका अर्थ सर्वोच्च सत्ता होता है। सुपर का अर्थ सर्वोच्च, एनस का अर्थ सत्ता। दोस्तों आपको बताना है कि सुपर एनस शब्द जो है वो किस भाषा का है। सुपर एनस शब्द जिससे कि सावर्निटी, जिसका अर्थ संप्रभुता होता है, उस शब्द की उत्पत्ति होती हुई है। आपको बताना है कि सुपर एनस किस भाषा का शब्द है। तो सही उत्तर है दोस्तों, सुपर एनस लैटिन भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संप्रभुता शब्द का सबसे पहले प्रयोग जीन बोदा ने 1756 में अपनी किस कृति में किया है? तो आपको जानकारी के लिए बता दें, संप्रभुता या सावर्निटी शब्द का सबसे पहले प्रयोग जीन बोदा एक फ्रांसीसी विचारक हैं, उन्होंने किया था। और आपको बताना है कि सबसे पहले संप्रभुता शब्द का प्रयोग जीन बोदा ने अपनी किस कृति में किया है। तो सही उत्तर है सिक्स बुक कंसर्निंग रिपब्लिक। याद रखिएगा, 1756 में प्रकाशित बोदा की पुस्तक सिक्स बुक कंसर्निंग रिपब्लिक में सबसे पहले संप्रभुता शब्द का प्रयोग किया गया है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, बोदा द्वारा संप्रभु पर कुछ प्रतिबंध लगाए जाने के कारण किसका कथन है कि बोदा अपने विचारों में न तो मध्ययुगीन रह पाया और न ही आधुनिक रह पाया? तो उत्तर है दोस्तों, ये प्रसिद्ध विचारक सेवाइन का कथन है कि संप्रभु पर कुछ प्रतिबंधों के कारण बोदा न तो मध्ययुगीन रह पाया न ही आधुनिक रह पाया। तो ये सेवाइन का कथन है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जॉन लॉक, जिसको कि उदारवाद का जनक या उदारवाद की आत्मा कहा जाता है। आप जानते हैं कि जॉन लॉक संवैधानिक राजतंत्र में विश्वास करता है और वो लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी यानी जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकारों को संरक्षित रखने की बात करता है। लेकिन प्रश्न ये है कि जॉन लॉक ने कहीं पर भी संप्रभुता शब्द का प्रयोग नहीं किया है अपनी कृतियों में। बताना ये है कि जॉन लॉक ने संप्रभुता के स्थान पर किस शब्द का प्रयोग किया है। तो उत्तर है दोस्तों, सर्वोच्च सत्ता। संप्रभुता को वैसे सर्वोच्च सत्ता कहा ही जाता है, लेकिन जॉन लॉक ने कहीं पर भी संप्रभुता शब्द का प्रयोग नहीं किया है। उसके स्थान पर वो सुप्रीम पावर यानी सर्वोच्च सत्ता शब्द का प्रयोग करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसका कथन है कि राजनीति विज्ञान के लिए ये अस्थायी रूप से लाभदायक होगा यदि प्रभुसत्ता या संप्रभुता के सिद्धांत को इससे निकाल दिया जाए? ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है दोस्तों लास्की। लास्की का पूरा नाम एच जे लास्की यानी हेराल्ड जोसेफ लास्की हैं। इनको बहुलवादी विचारक माना जाता है और इनका कहना है कि राजनीति विज्ञान के लिए ये अस्थायी रूप से लाभदायक होगा यदि प्रभुसत्ता के सिद्धांत को इससे निकाल दिया जाए। तो याद रखिएगा, ये कथन लास्की का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कानून जो है संप्रभु की आज्ञा नहीं वरन सामाजिक समरसता की शर्त है, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है लियो डुग्वी। लियो डुग्वी का मानना है कि कानून संप्रभु की आज्ञा नहीं वरन सामाजिक समरसता की शर्त है, यानी सामाजिक सौहार्द, सामाजिक मेलजोल बढ़ाने के लिए कानून आवश्यक है या कानून की आवश्यकता है, न कि ये संप्रभु की आज्ञा है। तो लियो डुग्वी का कथन है और लियो डुग्वी दोस्तों एक बहुलवादी विचारक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर प्रथम राजा एक भाग्यशाली योद्धा था, ये कथन किसका है? तो सही उत्तर है प्रसिद्ध दार्शनिक वाल्टेयर का कथन है कि पृथ्वी पर जो प्रथम राजा था वो एक भाग्यशाली योद्धा था।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी से समझौता सिद्धांत के समर्थक विचारक जो हैं वो राज्य को किस प्रकार की संस्था मानते हैं? तो कुछ विचारक राज्य को दैवी संस्था मानते हैं, कुछ इसको पितृसत्तात्मक आधार पर, कुछ मातृसत्तात्मक आधार पर इसकी उत्पत्ति मानते हैं। लेकिन प्रश्न आपसे पूछा गया है कि समझौता सिद्धांत के समर्थक विचारक जो हैं उसमें महत्वपूर्ण नाम हाब्स, लाक, रूसो का है। इसके अलावा भी ग्रोसियस और कई अन्य विचारकों ने समझौता सिद्धांत की बात की है। तो समझौता सिद्धांत के समर्थक विचारक राज्य को किस प्रकार की संस्था मानते हैं? तो उत्तर है दोस्तों, मानवीय या मानव निर्मित संस्था मानते हैं, यानी समझौतावादी विचारक मानते हैं कि राज्य का निर्माण व्यक्तियों ने किया है। और कुछ विचारक जैसे प्लेटो और अरस्तु का मानना है कि राज्य एक स्वाभाविक और प्राकृतिक संस्था है, लेकिन समझौतावादी विचारक मानते हैं कि राज्य मानव निर्मित संस्था है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाब्स के बारे में एक महत्वपूर्ण कथन है कि अंग्रेजी भाषा भाषियों ने जितने भी राजनीतिक दार्शनिकों को जन्म दिया है उनमें हाब्स कदाचित महानतम है। हाब्स के संबंध में यह टिप्पणी किसने की है? तो उत्तर है दोस्तों सेबाइन। सेबाइन जो हैं पाश्चात्य राजनीतिक चिंतक चिंतकों के बहुत बड़े मर्मज्ञ और विचारक माने जाते हैं। उन्होंने हाब्स के बारे में टिप्पणी करते हुए लिखा है कि अंग्रेजी भाषा भाषियों ने जितने भी राजनीतिक दार्शनिकों को जन्म दिया है उनमें हाब्स कदाचित महानतम है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, यदि हाब्स के मानव देव, जिसको कि लेवायथन कहा जाता है, उसका शीश या सर काट दिया जाए तो यह रूसो की सामान्य इच्छा होगी, ये कथन किसका है? तो उत्तर है वाहन। दोस्तों वाहन एक विचारक है जो समझौतावादी विचारकों के बारे में आलोचनात्मक जो है अध्ययन और शोध किए हैं। वो कहते हैं कि यदि हाब्स के मानव देव का शीश काट दिया जाए तो ये रूसो की सामान्य इच्छा होगी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक सर्वमान्य सिद्धांत कौन सा माना जाता है? तो राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कई सिद्धांत दिए गए हैं, जैसे दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत, पैतृक सिद्धांत, मातृक सिद्धांत, इसी प्रकार से समझौतावादी सिद्धांत। लेकिन दोस्तों राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक सर्वमान्य सिद्धांत ऐतिहासिक व विकासवादी सिद्धांत माना जाता है और इसमें ये माना जाता है कि राज्य जो है क्रमिक विकास का परिणाम है और न तो वो प्राकृतिक संस्था है, न ही इसका निर्माण व्यक्तियों ने किया है, बल्कि ऐतिहासिक और विकासवादी रूप से या ऐतिहासिक और विकास की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप राज्य की उत्पत्ति हुई है और ये राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक सर्वमान्य सिद्धांत माना जाता है।
अगला प्रश्न देखिए, एक कथन है कि रक्त संबंध समाज को जन्म देता है और समाज सरकार और राज्य को जन्म देता है, ये परिभाषा किसकी है? तो सही उत्तर है दोस्तों मैकाइवर। मैकाइवर प्रसिद्ध समाजशास्त्री हैं। इन्होंने कहा है कि रक्त संबंध यानी ब्लड रिलेशन जो होते हैं वो सोसाइटी को जन्म देते हैं और समाज सरकार और राज्य को जन्म देता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की उत्पत्ति न तो नैतिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए हुई है, न मनुष्य की इच्छा की पूर्ति के लिए, बल्कि राज्य एक ऐसी संस्था है जो एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग के शोषण और दमन के लिए स्थापित हुई है। तो ये किस विचारधारा का सिद्धांत है आपको बताना है। तो राज्य की उत्पत्ति न तो नैतिक उद्देश्य की पूर्ति के लिए हुई है, न मनुष्य की इच्छा की पूर्ति के लिए, बल्कि ये एक ऐसी संस्था है जो एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग के शोषण और दमन के लिए स्थापित हुई है। दोस्तों, ये मार्क्सवादी विचारधारा का सिद्धांत है और मार्क्सवाद मानता है कि समाज में हमेशा से दो वर्ग रहे हैं, एक हैप्स यानी जिसके पास संसाधनों का स्वामित्व है और दूसरा हैप्स नाट जिसके पास संसाधन नहीं है। और हमेशा जो है, जो एक वर्ग है वो शोषक होता है और दूसरा वर्ग शोषित होता है। जिसके पास संसाधन है वो संसाधन विहीन लोगों पर अपना जो है उनका शोषण करता है। तो मार्क्सवाद कहता है या मार्क्सवादी विचारधारा की मान्यता है कि एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग के शोषण और दमन के लिए राज्य नामक संस्था की स्थापना हुई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आर्थिक मानव यानी इकोनॉमिक मैन की संकल्पना का विचार सबसे पहले किस विचारक द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो सही उत्तर है एडम स्मिथ द्वारा अपनी कृति वेल्थ ऑफ नेशंस में। दोस्तों, आर्थिक मानव वो है जिसको कि सभी आर्थिक गतिविधियों पर छूट होती है और ये माना जाता है कि उस पर किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाया जाना चाहिए, तभी वो अपना विकास कर सकता है। तो आर्थिक मानव यानी इकोनॉमिक मैन की जो संकल्पना है वो एडम स्मिथ की है। और दोस्तों, एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, J S Mill. J S Mill यानी जॉन स्टुअर्ट मिल ने व्यक्ति के कार्यों को दो प्रकारों में विभाजित किया है। वे कार्य कौन-कौन से दो प्रकार हैं? तो उत्तर है दोस्तों, आत्मपरक और अन्यपरक, जिसको दूसरी शब्दावली में स्वविषयक और परविषयक कार्य कहा जाता है। तो मिल ने व्यक्ति के कार्यों को दो भागों में विभाजित किया है, एक स्वविषयक और एक परविषयक, जिसको कि दूसरे शब्दों में आत्मपरक और अन्यपरक कहे जा सकते हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, लोक कल्याणकारी राज्य यानी वेलफेयर स्टेट से संबंधित है। बीमारी, बेरोजगारी, अज्ञानता, भुखमरी और आश्रय अभाव के उन्मूलन में राज्य की सकारात्मक भूमिका के लिए बेवरिज रिपोर्ट का प्रकाशन कब हुआ था, जिसमें सबसे पहले लोक कल्याणकारी राज्य के जो कार्य हैं उनके बारे में विस्तृत अनुशंसा की गई थी। तो सही उत्तर है दोस्तों, बेवरिज रिपोर्ट का प्रकाशन उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ था। और बेवरिज रिपोर्ट राज्य के उन सकारात्मक कार्यों की ओर अनुशंसा या सिफारिश करता है जो कि लोक कल्याणकारी राज्य के लिए आवश्यक शर्तें हैं, जैसे कि बीमारी, गरीबी, बेरोजगारी, अज्ञानता, भुखमरी और आश्रय के अभाव को समाप्त करना। अगला प्रश्न है दोस्तों, लोक कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत किन दो विचारधाराओं के समन्वय जो है समन्वय पर आधारित है, या फिर लोक कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत किन दो विचारधाराओं में समन्वय स्थापित करना चाहता है? तो सही उत्तर है दोस्तों, व्यक्तिवाद और समाजवाद। लोक कल्याणकारी राज्य का सिद्धांत व्यक्तिवादी विचारधारा और समाजवादी विचारधारा में समन्वय स्थापित करना चाहता है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों, समाजवाद के बारे में। दोस्तों, एक परिभाषा है कि समाजवाद एक गिरगिट की तरह है जो वातावरण के अनुरूप अपना रंग बदल देता है। ये कथन किसका है? तो उत्तर है, ये कथन दोस्तों रैमजे म्योर का है। इसके अलावा समाजवाद की एक परिभाषा और बहुत महत्वपूर्ण है कि समाजवाद एक ऐसे टोप की तरह है जिसका आकार बिगड़ गया है क्योंकि हर कोई इसे पहनना चाहता है। तो वो परिभाषा सी ई एम जोड यानी जोड की है, जो कहते हैं कि समाजवाद एक ऐसे टोप की तरह है जिसका आकार या स्वरूप बदल गया है क्योंकि हर कोई इसे पहनना चाहता है। तो याद रखिएगा, वो जोड़ की परिभाषा है। लेकिन समाजवाद एक गिरगिट की तरह है जो वातावरण के अनुरूप अपना रंग बदल देता है। ये कथन रैमजे म्योर का है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जो बहुत ही महत्वपूर्ण राजनीति विज्ञान और नागरिक शास्त्र के विषय के लिए जो आयोजित परीक्षाएं हैं उनके आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखकर ये बनाया गया है, ताकि आप अपनी तैयारी और अंत में जो है परीक्षा के समय रिवीजन में इसका उपयोग कर सकें। दोस्तों, ये वीडियो विशेष रूप से TgtpGT नागरिक शास्त्र, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा आयोग assistant professor, केंद्रीय विद्यालय संगठन, net JRF, LT grade इत्यादि परीक्षाओं को ध्यान में रखकर बनाई गई है। आपके लिए ये प्रश्न कितने इम्पॉर्टेंट हैं और तैयारी में कितने सहायक हो रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में भी हमें ज़रूर लिखिएगा और कौन से सुधार किए जाएं उसके बारे में भी। वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।